मूवी मेडिटेशन कैसे करना है? फ्रेंड्स, हम बहुत बार मूवीज़ देखते हैं। एक ध्यान का स्थिति में मूवीज़ कैसे देखना है करके हम ये वीडियो में लर्न करते हैं। हम घर में देखते हैं, नहीं तो बाहर थिएटर में देखते हैं, किधर भी देख रहा है आप, अच्छा से कंफर्टेबली बैठना है ना, स्थिर सुखासन में। सो, एक बार बैठ गया तो बिल्कुल हिलना मुलना हिलना जुलना नहीं है, अच्छे से बैठना है स्थिरता के साथ, एक पत्थर जैसा बैठना है, कोई भी मोमेंट नहीं है। जब स्थिरता के साथ बैठ गया थे बैठ गए हैं तो ऑटोमेटिकली 50% मेडिटेशन हो जाते हैं हमारा लिए। सो, और भी बढ़ाने के लिए, इसका मेडिटेशन का क्वालिटी को और भी बढ़ाने के लिए क्या करना है, हमारा मेटाबॉलिक रेट को भी रिड्यूस करना है, धीमी करना है, हार्ट रेट को और ब्रेथ रेट को, सांस सांसों का गति, हृदय का धड़कन दोनों भी स्लो होते हैं। तो कैसे स्लो हो जाते हैं? गहरे शांति विश्रांति स्थिति में, रिलैक्सेशन में, डीपर रिलैक्सेशन में हमारा ब्रेथ रेट और हार्ट रेट स्लो हो जाते हैं। जब भी जब भी हम गहरे रिलैक्सेशन शांति विश्रांति स्थिति में जा रहा है, तब तब हमारा एनर्जीज और भी अच्छे से बढ़ जाते हैं। कम समय में हम ज़्यादा एनर्जीज रिसीव कर पाते हैं। सो सेकंड पॉइंट है, हम जब भी बैठ रहे हैं पहले सेकंड से हम पूरा बॉडी को ऊपर से नीचे तक रिलैक्सेशन करते हुए ऑब्जर्व करना है। फॉर एग्जांपल, माथा को, फोरहेड, आईज को रिलैक्स करना, आंखें को अच्छे से स्माइल है या नहीं चेक करना, थ्रोट को, गला और गर्दन, नेक, कंधों को, हाथ पैर को और छाती, पेट को, स्टमक को भी पूरा रिलैक्स करना है। अच्छे से रिलैक्स करते रहना है। कब कब रिलैक्स करना है? हर 2-3 मिनट में एक बार पूरा ऊपर से नीचे तक स्कैन करते हुए अच्छे से रिलैक्स करना है हमारा बॉडी को। बॉडी नींद का स्थिति में ही इतना रिलैक्स होना है, बॉडी पूरा पत्थर जैसा बैठ हो जाते हैं और नींद का स्थिति में कैसे गहरेपन महसूस करते हैं, ऐसा रिलैक्स हो जाते हैं। पर अच्छे से हम मुस्कुराते हुए मूवी को देख रहे हैं, आंखें ओपन है और मूवी को भी एंजॉय कर रहा है।
तो फ्रेंड्स नेक्स्ट पॉइंट है, हम इतना रिलैक्सेशन के ऊपर काम करना है कि जब ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल के लिए रनिंग कर रहा है वो कितना अच्छा से हंड्रेड परसेंट उनका एफर्ट करते हैं ना, ऐसा ही हम भी गहरे रिलैक्सेशन पे ऊपर बॉडी को, फिजिकल बॉडी को रिलैक्स करने में हम भी इतना वर्क कर रहा है, इतना सिंसियरली वर्क कर रहा है। और नेक्स्ट पॉइंट है, इमोशंस आ जाते हैं मूवी में। कभी-कभी विलन्स, विलन आके हीरो को, हीरो को फैमिली को कुछ तकलीफ देते हैं, अटैक कर रहा है, ये सारा बहुत सारा सिचुएशंस, इमोशनल सिचुएशंस, किसी ने रो रहा है, किसी ने व्हाट एवर, बहुत सारे इमोशंस है ना, मूवी बोले तो इमोशंस सारा रहते हैं। इसमें क्या करना है हमको, क्लियर अंडरस्टैंडिंग, ज्ञान के साथ, ज्ञान के साथ रहना है कि ये मूवी ही है, केवल मूवी ही है। ये मूवी में एक रचयिता ऑथर है, अकॉर्डिंग स्टोरी टेलर के अकॉर्डिंग डायरेक्टर ने एक्टर्स को कह दिया कि ऐसा रोने के लिए एक्ट कर लो, ऐसा अटैक करने, फाइटिंग का एक्ट कर लो करके उन्होंने बताया, इसलिए वो सारा बहुत अच्छा एक्शन कर रहा है। ये सारा सचमुच में नहीं है, रियल नहीं है। ये, ये ज्ञान अच्छे से हमको पकड़ते हुए हम देखना है मूवी को, इन्वॉल्व इमोशन के तल पे जस्ट आ रहा है, देख रहा है, बट पूरा अच्छे से ज्ञान से देख रहा है कि ताकि हम ज़्यादा इफेक्ट नहीं हो रहा है, अच्छे से एंजॉय कर रहा है। कभी कभी जोक्स है तो हंस हंसना भी आ जाते हैं, हंसना भी हंस हंसना है, बट फिर भी क्या करना है, फिर तुम तुरंत कोई भी इमोशन आए तो फिर से बॉडी को अच्छे से एंजॉय करके पाँच दस सेकंड एंजॉय करके उसके बाद तुरंत और भी और भी रिलैक्स करना है हमारा बॉडी को। बहुत ही रिलैक्सेशन पे और भी वर्क करते रहना है। कैसे रिलैक्स करना है, पूरा बॉडी को स्कैन करना है, सांस धीमी हो रहा है, हार्ट बीट भी, हृदय का धड़कन भी रिलैक्स हो रहा है, अच्छे से मुस्कुराहट है हमारा फेस पे। सो, कभी कभी नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स, ब्रेथ को कभी कभी धीमी होके स्लो होके कभी कभी ब्रेथ भी स्टॉप हो जाते हैं दो चार सेकंड के लिए, कभी कभी धीमे धीरे से होके कभी कभी बीच में रुक जा, स्टॉप हो जाते हैं, वो भी ऑटोमेटिकली हो जाते हैं। इसको केवल कुंभक कहते हैं। हम इतना रिलैक्स होना है ना, सो ब्रेथ हमेशा फास्ट लेने की ज़रूरत नहीं है, तो धीमी होके कभी कभी रिलैक्स होता तो भी वो भी ठीक है, अच्छा बात है। तब और भी एनर्जीज ज़्यादा रिसीव करते हैं हम। स्लो होना है ब्रेथ को, हमेशा स्लो एंड स्लो ब्रीथिंग लेते रहना है।
नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स, हमेशा चेक करते रहना है हमारा स्टमक रिलैक्स है या नहीं, मसल्स रिलैक्स है या नहीं, फेस फेस में मुस्कुराहट है या नहीं, अच्छा से ब्रेथ भी स्लो है या नहीं। हमेशा हर दो तीन मिनट में एक बार चेक करते हुए, स्कैन करते हुए बॉडी को रिलैक्स करते रहना है। तो मूवी को भी एंजॉय कर रहे हैं, पर हर दो तीन मिनट में बॉडी को अच्छे से बहुत ही श्रद्धा से हम एंजॉय कर रहा है, ऑब्जर्व कर रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स, कभी कभी डायलॉग्स आ रहा है, एक हीरो है और किसी से बात कर रहा है, सीन सीन तो चेंज नहीं हो रहा है, कोई कोई ना एक दो पर्सन से डायलॉग्स, तब ना आंखें बंद करने का भी हम कोई भी हमको सीन भी चेंज नहीं हो रहा, दो दो पर्सन उधर ही खड़े हुआ है, हमको पता है कौन कौन खड़े हुआ है, तो तब क्या करना है, दस बीस सेकंड के लिए आंखें भी क्लोज करके और भी रिलैक्स कर सकते हैं। बीच बीच में कभी कभी आंखें भी क्लोज करें तो और भी रिलैक्सेशन पे जाते हैं हम, उसका मौका भी अच्छे से यूटिलाइज करना है। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स, कंप्लीटली अवेयरनेस के साथ हम रहते हैं। पहले बहुत बहुत एनर्जीज हम रिसीव करते हैं, रिसीव करने के बाद हम जितना रिलैक्स होते हैं एनर्जीज बहुत आ जाते हैं, पूरा बॉडी में एनर्जीज एक एक कण में फुल हो जाते हैं। होने के बाद क्या हो जाते हैं, हमारा एनर्जीज ओवरफ्लो होना लगता है, हमारा आनंद आ जाते हैं, आनंद आ जाता है। उसके बाद ओवरफ्लो हो रहा है तो महदानंद है, पूरा ग्रेट ब्लिस है, है ना। तो हमारा एनर्जीज पूरा थिएटर पूरा एक्सपैंड होते हैं, हमको पता चल जाता है हमारा बॉडी ही में ही नहीं हम आनंद है, पूरा सबका भी इमोशंस भी हम ऑब्जर्व कर रहे हैं, सबका भी एंजॉय कर रहे हैं, पूरा पूरा थिएटर पूरा हमारा एनर्जी से भरा हुआ है करके हमको फील फील हो जाते हैं ना। अच्छा है वो, ऐसा करते रहना है। और भी नेक्स्ट लेवल आ जाते हैं हम, और भी एक्सपेंड होके एक्सपेंड होके हमारा एनर्जीज पूरा विश्व में एक्सपेंड होके वननेस में स्थिति में आ जाते हैं, वननेस में रहते रहना है, वो इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स। और नेक्स्ट है, बीच में इंटरवल आने के बाद इंटरवल में कभी-कभी आप जाके थोड़ा दो तीन मिनट वॉकिंग भी कर रहे हो तो पता चल जाता है हमारा एनर्जीज कैसा है, कैसा लग रहा है, सारा पता एक experience आ जाते हैं। दो तीन मिनट अच्छे से वॉकिंग करके फिर से आके आराम से बैठ गया है। बैठने के बाद एक बार एडजस्ट करके पोस्चर को बैठने के बाद बस इंटरवल से फिर से मूवी एंड तक अच्छे से बिना हिलते जुलते पत्थर जैसा रिलैक्स करते हुए अच्छे से सिंसियरली बैठना है। सो इमोशंस आ जाते हैं बहुत सारा, आने के बाद भी ठीक है, अच्छे से एंजॉय करना है, फिर से फिर से रिलैक्स करना है। ऐसा कर लिया तो हमारा मूवी मेडिटेशन में बहुत ही एनर्जीज बढ़ जाते हैं। एक बार मूवी मेडिटेशन प्रैक्टिस करना हो जाते हो रहा है ना, ऑटोमेटिकली हमारा लाइफ में भी सारा लाइफ भी मूवी है करके पता चल जाते हैं। लाइफ में भी बहुत ही कॉन्फिडेंस ओपन है, इसमें बहुत सारे काम भी करने के वक्त भी ना, तभी भी हम हमको बहुत ही एक आराम से लाइफ को, मूवी को कितना एंजॉय करते हुए देख रहे हैं, इतना एंजॉय करते हुए हम लाइफ को भी जी सकते हैं। Wish you all the best, wonderful.